नमस्कार दोस्तों, जै श्री कृष्ण राधे राधे, प्रिय दर्शकों जो औरतें कपरे खोल कर नहाती हैं, उसके जीवन में इसका क्या असर पड़ता है? मित्रों, इस वीडियो में एक कहानी के जरीए आपको बताया जाएगा, साथ ही ये वीडियो आपको बहुत अच्छी जानकारी और सीख दे करके जाएगी, तो चलिए मित्रों, आपका किम्ती समय बरबाद ना करते हुए, अब सीधे कहानी पर ही पहुँचते हैं मित्रों, एक समय विष्णु भगवान लक्ष्मी माता के साथ हरिद्वार में घूम रहे थे, लक्ष्मी माता ने देखा कि समस्त मनुष्य गंगा में नहा नहा कर हर हर गंगे कहते चले जा रहे हैं, प्रिय दर्शकों, अगर आप यह कहानी सुन रहे हैं, तो पूरा सुनि क्योंकि आधा अधूरा ग्यान कभी किसी के लिए सही नहीं होता, इसके अलावा हे माता लक्ष्मी जो भी भक्त इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करके कमें जय माता लक्ष्मी लिखे, उनके घर में धन की कभी कोई कमी न रहे, उनका घर हमेशा धन से भरा रहे, दोस्तों, जब माता ने देखा कि समस्त मनुष्य गंगा में नहा नहा कर हर हर गंगे कहते चले जा रहे हैं, परंतु सभी दुखी और परेशान हैं, तब लक्ष्मी माता ने बहुत आश्चर्य से भगवान विश्नु से पूछा, गंगा में इतनी बार स्नान कर पिर इन्हें लाब कैसे हो? लक्ष्मी जी ने आश्चर्य से कहा कि सनान कैसे नहीं किया, सभी तो नहा कर जा रहे हैं, अभी तक इनके शरीर भी नहीं सूखे हैं, भगवान विश्नु ने कहा, ये लोग तो केवल जल में डुपकी लगा कर आ रहे हैं, तुम्हें कल इसका रहस्य समझाऊंगा, दूसरे दिन बहुत जोर की बरसात होने लगी, गलिया कीचर से भर गई, एक चौरे रास्ते में एक गहरा गढ़ा था, चारों और कीचर भर रहा था, और भगवान विश्नु ने लीला से व्रिध रूप धारन कर लिया, और विवश्च की तरह गढ़ा में जाकर ऐसे पर गए, जैसे कोई मनुष्य चलता चलता गढ़े में गिर परा हो, और निकलने की चेश्टा करने पर भी ना निकल पा रहा हो, लक्ष्मी जी को उन्होंने यह समझा कर गढ़े के पास बैठा दिया, कि देखो, तुम लोगों को सुना सुना कर यू भी समझा दिया कि जब कोई गढ़े में से मुझे निकालने को तैयार हो, तब इतना और कह देना कि मेरे पती सरवता निश्पाप है, इन्हें वही चुए जो खुद भी निश्पाप हो, यदि आप निश्पाप हैं तो इनके हाथ लगाईए, नहीं तो हाथ लगाते ही बैठी देखकर कईयों के मन में पाप और कईयों को कुछ धर्म का भय हुआ, कई कानून से ढरे और कुछ लोगों ने तो लक्षमी जी को यह भी सुना दिया कि मरने दे बुढ़े को, क्यों उसके लिए रोती है, और कुछ दयालू चरित्रवान पुरुष थे, उन्होंने उस युवती के पती को निकालना चाहा, परंतु लक्षमी जी के वचन सुनकर वे भी रुख गए, उन्होंने सोचा कि हम गंगा में नहा कर आए हैं तो क्या हुआ, पापी तो है ही, कहीं सहायता करते समय हम भस्म ना हो जाएं, इस स्त्री के कथन के अनुसार हम खुद भस् सैकरो आए, सैकरो ने पूछा और चले गए, संध्या हो चली, तब भगवान विश्नु ने माता लक्षमी से कहा, देखा, आया कोई सच्चे हृदय से गंगा में नहाने वाला, तब थोरी देर बाद एक जवान हाथ में लोटा लिए, हर-हर गंगे करता हुआ निकला, लक् पती को छूते ही जल जाओगे, उसने उसी समय बिना किसी संकोच के द्रड, निश्चय के साथ लक्षमी जी से कहा, कि माता, मेरे निश्पाप होने में तुझे संधेह क्यों होता है, देखती नहीं, मैं अभी गंगा नहा कर आया हूँ, भला गंगा में गोता लगाने के बा भगवान विश्णु जी ने माता लक्षमी से कहा, कि इतने सारे लोगों में से इस एक नहीं गंगा स्नान किया है, इसी द्रिश्टांत के अनुसार जो लोग बिना श्रद्धा और विश्वास के केवल दंभ के लिए गंगा स्नान करते हैं, उन्हें वास्तविक फल नहीं म परन्तु इसका यह मतलब नहीं कि गंगा स्नान व्यर्थ जाता है, गंगा स्नान का बहुत पुन्य भी है, इसके बाद भगवान विश्णु जी ने माता लक्षमी जी से कहा, अब मैं आपको वो बारह बातें बताता हूं, जो भी मनुष्य इन बारह बातों को नहाते समय ध परतीत करता है, तब माता लक्षमी ने कहा, हे भगवान आप हमें यह बारह बातें बताईए, इसके बाद भगवान विश्णु उन बातों को बताना शुरू कर देते हैं, और माता लक्षमी बहुत ध्यान से सुनने लगती है, दोस्तों, यह बारह बातें आप लोग भी ब अत्वपूर्ण है, तो हे लक्षमी, आप इस बात को बहुत ही ध्यान से सुनना, तब ही विश्णु जी अपनी वानी को शुरू कर और बताने लगते हैं, दोस्तों, विश्णु जी कहते हैं, सनान करने से शरीर निरोगी रहता है, और मन प्रसन रहता है, नहाने से चेहरे का खयाल जरूर रखा जाना चाहिए, नमबर एक, सनान करने के बाद, शुद्ध होकर पूजा पाठ आदी सारे काम करने के योग्य बनते हैं, इसलिए सुबह को ही सनान कर लेना चाहिए, नमबर दो, शास्त्रों में कहा गया है, कि सनान करने से इन दस गुणों की प्राप् चाहने वालों को हर मौसम में और हर दिन सनान करना चाहिए, नमबर चार, शास्त्रों में कहा गया है, कि सुबह सनान करने से पाप का नाश होता है, और पुन्य मिलता है, ऐसा कहा गया है, कि सुबह नहाने वालों के पास नकारात्मक शक्तियां नहीं भटकती, इसलिए च्छह में रहका सनान ही कहा गया है। 6. सुभा की लालिमा च्छाने से पहले ही सनान लेना श्रेष्ट माना गया है। 7. तेल लगा कर और देह को मल मल कर नदी में नहाना मना है। इसकी जगह नदी से बाहर निकल कर तट पर ही शरीर साफ करके तब नदी में डुबकी लगाना उचित है। नमबर आठ, जिन घाटों पर कपरे धोय जाते हैं, वहां का जल अपवित्र माना गया है। इसलिए वहां से कुछ दूर हट कर ही नहाना चाहिए। नमबर नौ, नदी में ग्यारह या इक्किस डुबकियां लगाना अच्छा बताया गया है। नमबर दस, पवित्र नदियों में कपरे निचोरने की मनाही है। नदी में किसी तरह की गंदगी नहीं बहानी चाहिए। नमबर ग्यारह, नल की तुलना में जहरने का पानी, जहरने से ज्यादा नदी का पानी, नदी के पानी से किसी तीर्थ का जल, तीर्थ के जल से गंगा जल अधिक श्रेष्ट माना गया है। नमबर बारह, गंगा माता का कथन है कि सनान करते वक्त कोई चाहे जहां भी मेरा स्मरण करेगा, मैं वहां के जल में आ जाओंगी। इसके बाद भगवान विश्णु जी ने कहा, अब मैं आपको औरतों के बारे में बताता हूँ जो औरतें कपरे खोल कर सनान करती हैं। हिंदु धर्म शास्त्रों में हर एक चीज के लिए कुछ नियम बनाए गए हैं। इन नियमों में से एक है सनान को लेकर की गई बातें। ऐसा माना जाता है कि आम व्यक्ति को शास्त्रों के नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। जिससे उनके घर की सुक सम्रिध्य बनी रह हैं। लेकिन उसके कारणों के बारे में हमें अभी भी पूरी जानकारी नहीं है। ऐसे ही नियमों में से एक है निर्वस्त्र सनान करना। आपने अकसर घर के बरो को ऐसा कहते सुना होगा कि कभी भी सनान बिना कपरों के यानि निर्वस्त्र नहीं करना चाहिए। अगर हम पौरानिक कथाओं की बात करें, तो निर्वस्त्र स्नान की मनाही का एक सबसे बरा कारण कृष्ण जी के समय से जुरा है। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार जब गोपिकाएं सरोवर में सनान कर रही थी और वो निर्वस्त्र थी, उस समय बाल कृष्ण ने गोपियों के सभी वस्त्र छिपा दिये। उस समय जब कृष्ण जी ने उनके वस्त्र छिपा लिये और गोपियों ने अपने वस्त् अगर आप नहाते समय ये सोचते हैं कि बंद कमरे में कोई आपको नहीं देख रहा है तो ऐसा गलत है क्योंकि इश्वर आपको हर स्थान पर देखते हैं और यदि आप निर्वस्तर होकर इसनान कर रहे हैं तो यह मुख्य रूप से जल के देवता वरुन का अपमान करने जैस होता है निर्वस्तर स्नान से आपको पाप लग सकता है और आर्थिक एवं शारिरिक नुकसान पहुँच सकते हैं यदि आप निर्वस्तर स्नान करते हैं तो आपके शरीर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है और आपकी मानसिक्ता भी नकारात्मक हो सकती है इसलिए ह हमेशा आपको यही सलाह दी जाती है कि आप नहाते समय कोई एक कपरा जरूर धारण करें। लेकिन बिना कपरों के स्नान ना करें, तभी आपके लिए बेहतर होगा। निर्वस्त्र स्नान से शरीर की सकारात्मक उर्जा शरीर से बाहर निकल सकती है। और इसका प्रभाव आपके शरीर के साथ आपके मन मस्तिष्क में भी होता है। गरुर पुरान के अनुसार जब आप स्नान करते हैं, तब आपके पित्र यानि मृत पूरवज आपके आस पास मौजूद होते हैं। यदि आप निर्वस्त्र स्नान करते हैं, तो आपको पित्र दोश लग सकता है। ऐसे स्नान करने से आपके पितरों को त्रिप्ती नहीं मिलती है। और ये घर में पित्र दोश का कारण बन सकता है। और ये वस्त्रों से गिरने वाले जल को ग्रहन करते हैं, जिनसे उनकी त्र निर्वस्त्र स्नान करने से पित्र अतिरिक्त नाराज होते हैं, जिनसे व्यक्ति का तेज, बल, धन और सुख नश्ट होता है। इसलिए कभी भी निर्वस्त्र होकर स्नान नहीं करना चाहिए। आपकी कुंडली में धन हानी के योग बन सकते हैं और आपकी आर्थिक स्थिति खराब हो सकती है। इन्ही कारणों से आपको निर्वस्त्र स्नान ना करने की सलाह दी जाती है और शास्त्रों में भी इस बात की मना ही है। तो प्रियमित्रों, कैसी लगी आपको ये जानकारी? झाल झाल झाल